गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं अरविंद चौहान आपके सामने प्रेजेंट हूँ हमारे ऑफिशियल चैनल Paper Hacker में। मैं आपको यहाँ पर मैथ्स पढ़ाने आया हूँ। मैथ्स, जी हाँ मैथ्स, लेकिन मैं यहाँ पर कंपटीशन की मैथ्स आपको नहीं पढ़ाने आया हूँ। मैं आपको यहाँ पर अकेडमिक की मैथ्स पढ़ाने आया हूँ, वो भी क्लास नाइन और क्लास टेंथ बेसिकली। और उस पर भी हमारा एन सी ई आर टी पर मेन फोकस रहेगा और जिसमें हम इतना अच्छे से पढ़ने वाले हैं जो आपको सारे कॉन्सेप्ट अभी तक समझ में नहीं आए हैं वो आपको आसानी से बहुत ही ईजिली वे में आपके दिमाग में फिट होने वाले हैं। ठीक है, तो सर मैथ्स की हम शुरुआत करने वाले हैं। आपको टॉपिक दिख रहा होगा trigonometry. सर trigonometry हमारा क्लास फर्स्ट चैप्टर तो कुछ और है, तो बेटा trigonometry हमने बेसिकली चूज इसलिए किया है क्योंकि ये सबसे ज़्यादा बच्चों को टफ लगता है स्टार्टिंग में, और अगर स्टार्टिंग में ये ठीक से समझ में नहीं आता तो बच्चा पूरी साल भर trigonometry से भागता रहता है कि trigonometry से सर trigonometry से क्वेश्चन कम से कम आए एग्जाम में तो हमारे लिए बेटर है। ये डर आपके लिए आज मैं दूर करने वाला हूँ। ठीक है, बेसिकली मैं अपने बारे में आपको बता दूं, मुझे थ्री इयर्स का ऑफलाइन पढ़ाने का एक्सपीरियंस है और मैं यहाँ पर पहली बार ऑनलाइन स्विच कर रहा हूँ, तो मुझे आपकी सपोर्ट की पूरी ज़रूरत होगी और आप जैसा भी मुझे सपोर्ट देंगे उसके बाद मैं डिसाइड करूँगा कि मुझे आगे कितना जाना चाहिए। बेसिकली हम लोग अभी क्लास टेंथ का स्टार्ट कर रहे हैं, क्लास नाइन्थ के बारे में हम लोग ये डिसाइड करेंगे कि कैसा आपका रिस्पॉन्स आता है, उस हिसाब से हम डिसाइड करेंगे कि मैथ्स में हमें क्या चैप्टर कौन सा लेना है पहले, और आप मुझे कमेंट्स में बता देंगे कि आपको पहला चैप्टर कौन सा चाहिए क्लास नाइन्थ के अंदर। क्लास टेंथ के लिए मेरी तरफ से आप trigonometry पढ़िए, बेसिकली आपको बहुत अच्छे से समझ में आने वाली है, और कोई दिक्कत होगी तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता देंगे सर ये दिक्कत हमें आपके साथ आ रही है। ओके, तो हम लोग शुरू करने जा रहे हैं trigonometry. तो trigonometry में बेसिकली ज़रूरत किसकी होती है? trigonometry में एक राइट एंगल ट्रायंगल की ज़रूरत होती है, आपको पता होना चाहिए बात को। ठीक है sir, right angle triangle, sir और कोई ट्रायंगल हुआ तो बेटा और कोई ट्रायंगल होगा तो वहाँ trigonometry नहीं लगेगी। trigonometry सिर्फ और सिर्फ राइट एंगल ट्रायंगल में लगेगी। बा, बाकी सारे कॉन्सेप्ट लगते हैं लेकिन बाकी सारे ट्रायंगल्स में लगते हैं, लेकिन यहाँ पर बेसिकली सिर्फ यही जरूरत है कि एक राइट एंगल ट्रायंगल होना मस्ट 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 है। अगर राइट एंगल ट्रायंगल नहीं हुआ, बार बार कह रहा हूँ, राइट एंगल ट्रायंगल अगर नहीं हुआ तो trigonometry वहां पर अप्लाई नहीं होती। अगर मैं आपको ट्रायंगल्स की बात करूँ, थोड़ा सा रिवीजन कराने की कोशिश करूँ आपको, तो रिवीजन के तौर पर आप देख लीजिए, एक आपको ट्रायंगल मिलता है स्केलन ट्रायंगल। ठीक है, मैं आपको थोड़ा सा इनके बारे में बता दूं कि होता क्या है। स्केलन ट्रायंगल ये सिंबल हो जाएगा। स्केलन ट्रायंगल वो ट्रायंगल होता है जिसमें एक भी साइड बराबर नहीं होती। ठीक है, एक भी साइड बराबर नहीं होगी इसकी। सेकंड में होगा हमारा आइसोसेलेस ट्रायंगल। आइसोसेलेस ट्रायंगल की आप बात करें तो अगर आइसोसेलेस ट्रायंगल में देखा जाए बेसिकली तो क्या होता है, आइसो ट्रायंगल आइसोसेलेस ट्रायंगल में दो साइड बराबर होती है। ओके, और थर्ड केस हमारा क्या है, तीन ही तो साइड है बेटा, तीन साइड्स में दो, एक भी बराबर नहीं, दो बराबर, अब क्या होगा, तीनों बराबर। ठीक है, इक्विलेटरल ट्रायंगल।
Equilateral triangle. Okay, equilateral triangle. Sir ये तो साइड्स आपने किसके बेसिस पे बनाया, तो आप बताइए बेटा किन के बेसिस पर मैंने ये तीन साइड बताई हैं, तीन ट्रायंगल्स बताए हैं। ये बेसिकली किसके हिसाब से बताए हैं, साइड्स की मेजरमेंट के हिसाब से। अगर साइड बराबर है तो इक्विलेटरल, एक भी साइड बराबर नहीं है तो स्केलन, दो साइड बराबर है तो आइसोसेलन। लेकिन trigonometry में इससे कोई लेना देना नहीं है। इससे जो लेना देना है वो मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर आइए, अगर आप ये तो मेजरमेंट के हिसाब से आपने डिफरेंशिएट कर दिया, अगर आप एंगल के हिसाब से डिफरेंशिएट करना चाहते हैं, एंगल के हिसाब से, तो वहां पर भी तीन केस बनते हैं। आपको जो थीटा है, सर थीटा क्या होता है बेटा, जो भी आप देख रहे हैं किसी जगह पर, एक जगह पर, चलिए देखने वाला कॉन्सेप्ट हम आगे थोड़ा सा लेके आएंगे, फिलहाल आप ये समझिए, ये जो एक साइड होती है और उसके साथ ही जो एडजेसेंट साइड होती है, इसके बीच का जो मेजरमेंट है वही आपका क्या कहलाता है, थीटा कहलाता है। ओके, और इसके सामने जो साइड है वो हमारी हाइट कहलाती है अभी के केस में। अभी ये हाइट ही परपेंडिकुलर बन जाएगी, ये नीचे की चीज बेस बन जाएगी। ये अभी हम आपको सब कुछ सिखाने वाले हैं, तो आप वीडियो के साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए कि कैसे आसानी से trigonometry को समझा जा सकता है। ठीक है, तो पहले की बात करें तो पहला हमारा हो सकता है एक्यूट ट्रायंगल। ठीक है, एक्यूट एंगल से बनता है एक्यूट ट्रायंगल। अब सर एक्यूट एंगल क्या होता है, तो बेटा हमारा तो थीटा है, थीटा सर है क्या बेटा, थीटा एक क्या है, एंगल है। अब थीटा आपका लेस देन नाइंटी हो सकता है, थीटा इक्वल टू नाइंटी हो सकता है, और थीटा ग्रेटर देन नाइंटी हो सकता है। ठीक है, आपको दिख पा रहा है यहाँ पर। ठीक है, तो ये थीटा आपका नाइंटी से लेस हो सकता है, नाइंटी के बराबर हो सकता है, नाइंटी से कम भी हो सकता है। ठीक है, तो अगर ये नाइंटी से कम है, अगर आपका ये वाला एंगल, ठीक है दिख रहा होगा आपको ये, अगर अगर आपका ये वाला एंगल जो है वो नाइंटी से कम है तो ये कौन सा बनेगा आपका ट्रायंगल, ये एक्यूट ट्रायंगल बनेगा। ओके, और सेकंड वाला अगर देखा जाए ऑब्ट्यूज ट्रायंगल, ठीक है, ऑब्ट्यूज ट्रायंगल वाला केस जो है वो है आपका थर्ड वाला, जिसमें नाइंटी आपका नाइंटी से बेसिकली ज्यादा होगा आपका कौन सा ट्रायंगल, ये थीटा। ओके, अब थीटा अगर थर्ड केस बचा, ये सबसे इंपॉर्टेंट है इसलिए सबसे बाद में मैंने रखा है कि अगर आपका थीटा नाइंटी है, ठीक है, अगर बेसिकली आपका एक एंगल एक एंगल अगर आपका नाइंटी है ट्रायंगल का, तो क्या होगा वो ट्रायंगल, राइट एंगल ट्रायंगल। ठीक है, अगर आपका एक एंगल थीटा, बेसिकली थीटा तो बेटा तीनों में हो सकता है, ठीक है, मेरी बात सुनो ध्यान से, थीटा तो बेटा तीनों में हो सकता है, लेकिन कोई सा भी एक एंगल, कोई सा भी एक एंगल, अगर एक एंगल कोई सा भी नाइंटी डिग्री है तो बाकी सारे एंगल्स नाइंटी से कम होंगे, क्योंकि बेसिकली सारा सम कितना होता है वन एटी डिग्री। तो क्या होगा कि वो ट्रायंगल राइट एंगल ट्रायंगल कहलाएगा। ओके, अब हम समझते हैं सर, ये तो बात समझ में आ गई कि trigonometry कहाँ लगती है, नाइंटी डिग्री ट्रायंगल में लगती है। ओके, अब चलते हैं आगे। ओके, अब चलते हैं आगे।
कोई बात नहीं बेटा। सर ये क्या है बेटा? ये तो आपने पहचान लिया होगा, हमारा अच्छा खासा मॉन्यूमेंट है, ठीक है। इल्तुतमिश इल्तुतमिश ने इसका काम पूरा करवाया था, कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसको बनवाया था, शुरू करवाया था, ये तो आपने हिस्ट्री में पढ़ा होगा। लेकिन हमें इतना भी आप मत पढ़ो सर, आप हिस्ट्री पढ़ा रहे हो, ऐसी टेंशन मत लो भैया। अभी हमें सिर्फ मैथ्स पढ़नी है, ठीक है। मैथ्स में सर इसकी हाइट मुझे मेजरमेंट करनी है। सर मेरे पास स्केल तो सर छोटा सा है, मैं क्या करूँ, ठीक है। बच्चा कह रहा है कि सर मेरे पास स्केल छोटा सा है और मैं इसकी हाइट कैसे मेजर करूँ सर, और सर मेरी हाइट भी इतनी नहीं है और मेरे पास सीढ़ी भी नहीं है जो कुतुब मीनार तक पहुंच जाए, ठीक है। आप समझ पा रहे हो मेरी बात कि कुतुब मीनार तक मेरी हाइट पहुंच जाए तो सर मैं कैसे करूँ। तो बेटा मैंने कहा मेरे पास आओ, trigonometry लगाओ, बिंदास trigonometry लगाओ और trigonometry से आंसर पाओ और घर चले जाओ, ठीक है। तो क्या होगा कि देखिए ये हुआ हमारा, ओके। चलिए इसको इधर ले आते हैं और अब समझ लीजिए बात। यहां पर कोई इंसान खड़ा होगा, क्या होगा, कोई इंसान यहां पर खड़ा होगा, ठीक है, ओके। यहां से ये देखेगा सर, जहां से कोई देखता है सर वही उसका साइट ऑफ विजन होता है, ये पढ़ा होगा आपने। तो साइट ऑफ विजन से ये जितना ऊपर देखेगा, अभी सर आपने बताया ये बेस होता है और इसके एडजेसेंट जो साइड होती है वो उसके बीच का जो मेजरमेंट है वही थीटा होता है, अभी आपको बताया था थोड़ी देर पहले, ठीक है। तो इसको जब आप मेजर करेंगे तो क्या होगा, ये थीटा कहलाएगा। अब ये जो चीज़ है ये क्या कहलाएगी, डिस्टेंस। ये तो डिस्टेंस नाप लोगे, कोई बच्चा बेटा कुतुब मीनार की हाइट तो नहीं नाप सकता, लेकिन कुतुब मीनार से दूर कितना है वो दूर कितना है वो तो मेजर कर सकता है। तो भाई ये चीज़ आप नाप लेंगे, ठीक है। और उसके थ्रू आप ट्रायंगल बना लेंगे एक नाइन्टी डिग्री, क्योंकि कुतुब मीनार भी सर ऐसा तो खड़ा होगा नहीं, ऐसा तो खड़ा होगा नहीं, बिल्कुल स्ट्रेट खड़ा होगा। स्ट्रेट का कहने का मतलब ये है कि स्ट्रेट का मतलब ये जो जमीन से है कितना एंगल बना रहा होगा, जैसे नाइन्टी डिग्री एंगल बना रहा होगा। तो कहीं ना कहीं ये हमारा एक राइट ट्रायंगल बन जाएगा जिसमें हम trigonometry को अप्लाई करेंगे बहुत आसानी से, ठीक है। चलिए इसके आगे चलते हैं। ये सब ट्रायंगल्स लिए मैंने आपको दो समझाने के लिए कि हाइपोटेन्यूज क्या होगी, बेस क्या होगा और परपेंडिकुलर क्या होगा। इस शेप में आप देख पा रहे हैं, ये आपका कौन सा एग्जाम्पल है पता है? ये तीनों साइड आपको हल्का सा अंदाजा लग रहा हो कि ये तीनों साइड आपस में बराबर नहीं लग रही है, मुझे तो नहीं लग रही है, आपका बताएंगे आप कमेंट्स में कि देखिए ये कौन सा ट्रायंगल होगा। अभी बताया मैंने आपको, तीनों साइड्स बराबर नहीं होती। कौन सा साइड होता है, कौन सा ट्रायंगल होता है? स्केलन ट्रायंगल, बिल्कुल सही, ये होता है स्केलन ट्रायंगल। और इसके साथ में मैंने आपको ये समझाया है कि ये जो ट्रायंगल है ये पढ़ना है हमें, ये तो सिर्फ समझने के लिए था, ये ट्रायंगल हमें समझना है। अब हम समझाएंगे आपको कि सर बेस क्या होगा, परपेंडिकुलर क्या होगा, हाइपोटेन्यूज क्या होगा। अगर ये तीन चीजें आपको समझ में नहीं आई ना तो trigonometry आगे तो भूल जाओ, ठीक है। चलो फिर ये हो गया सर जहां पर मैं खड़ा हूं, बहुत बार बता चुका बेटा ये बात, ठीक है। ये भाई साहब छोटा सा बच्चा हमारा खड़ा हुआ है, स्टूडेंट हमारा, ये यहाँ पर खड़ा हुआ है, ये देख रहा है किसी चीज को, तो ये आपका एंगल हो जाएगा थीटा, ठीक है। ये इतनी बात अभी समझ में आ गई। जहाँ जो भी चीज आप मेजर करने जा रहे हैं, जो भी चीज आप मेजर करने जा रहे हैं उससे इसकी जो दूरी है, डिस्टेंस है, वो कहलाएगी बेस।
ठीक है, ये बेस परपेंडिकुलर डिस्टेंस, मतलब ये नाइंटी है तो ये भी तो नाइंटी है। अब आपको सर ये भी तो डिस्टेंस होगा इसके, तो ये भी बेस हो सकता है, नहीं बेटा, सिर्फ परपेंडिकुलर और परपेंडिकुलर इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो बेस कहलाता है, ठीक है। अब चलिए सर इस थीटा के सामने बहुत ध्यान से, थीटा के सर सामने जो अपोजिट साइड है ये कहलाएगी आपकी क्या, परपेंडिकुलर, ठीक है, ये कहलाएगी आपकी बेसिकली परपेंडिकुलर, ओके। अब सर बेस के सामने बेस हो गया सर, परपेंडिकुलर हो गया सर, तीन ही साइड्स तो होती हैं, तो बेटा थर्ड वाली अपने आप हाइपोटेन्यूज हो जाएगी। सर ये तो रटने ऐसा लग रहा है, तो आप कॉन्सेप्ट समझो। नाइंटी के सामने, नाइंटी के सामने कोई ट्रायंगल हो, नाइंटी के सामने जो भी साइड होगी वो हमेशा हाइपोटेन्यूज होगी आपका ट्रायंगल। सर ये तो हमें पता था, तो बेटा ये पता था तो ये बताओ फिर, ये एक ट्रायंगल है जिसमें ये नाइंटी डिग्री है, अब सर हाइपोटेन्यूज सर ये होगी कि ये होगी या ये होगी, तो मैंने आपसे क्या कहा कि नाइंटी के सामने वाली हाइपोटेन्यूज होगी, ठीक है। तो आपके जो दिमाग में कॉन्सेप्ट है कि सर जो बेस होता है, सर बेस का मतलब आधार और नीचे ही होगी, ऐसा कुछ नहीं होता बेटा। अपनी आंखों से पट्टी हटाओ, अगर आपका ट्रायंगल ऐसा है, नाइंटी ये है, थीटा ये है, तो तो ये बेस होगा, बहुत खुशी की बात है। लेकिन अगर आपका ट्रायंगल ऐसा है जिसमें ये नाइंटी है तो ये हाइपोटेन्यूज होगा। अगर इसको आप और रोटेट कर दो अजीब तरीके से, नाइंटी ये ले लो, तो ये हाइपोटेन्यूज होगा। तो आप अगर आप ये रट के बैठे हुए हैं कि बीच नीचे वाला ही बेस होता है, तो ये आप गलत सोचते हैं, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई आपको। अब चलते हैं इसके अगले कॉन्सेप्ट पे। चलिए, तो आपको इतना समझ में आ गया होगा कि सर बेस क्या होता है, परपेंडिकुलर क्या होता है और हाइपोटेन्यूज क्या होता है। अब हम बात करेंगे बेसिकली जो मेन सिलेबस है आपका, ठीक है, जो मेन सिलेबस है उसमें सबसे पहले आपका टॉपिक आता है trigonometric रेशियो, ठीक है, trigonometric रेशियो, ओके। चलिए सर trigonometric ratios क्या होते हैं सर? सबसे पहले तो ये बता दो आप कि रेशियोज क्या होते हैं। रेशियोज होते हैं दो चीजों के बीच में कंपैरिजन, ठीक है। बेसिकली क्या होगा, एक चीज ऊपर आएगी और एक चीज उसके नीचे, ऊपर वाला न्यूमरेटर नीचे वाला डिनोमिनेटर। इतना बेसिक नहीं आएंगे क्योंकि ये फोर्थ फिफ्थ में आपने पढ़ा होगा न्यूमरेटर डिनोमिनेटर। मैं आपको बताना चाहता था कि सर रेशियो होता क्या, तो मेनली जो हमारी trigonometric रेशियो आएंगे वो भी इसी फॉर्मेट में आएंगे कि एक चीज ऊपर होगी एक चीज नीचे होगी, ठीक है। अब हम trigonometry ratios के नाम लिखने वाले हैं। सबसे पहले आपने सुना तो होगा अपने बड़े भाई बहन जिससे भी साइन कॉस टेन, आपको लगता होगा सर ये क्या है, अरे मुझे भी पढ़ना है आगे चल के। चलिए कोई बात नहीं, अब आप समझेंगे कि होता कुछ भी नहीं है, आपका खौफ है। सर ये क्या लिख दिया आपने, ये लिखा बेटा साइन थीटा। इसका फुल नेम भी होता है साइन एन कॉस एन, कुछ भी होता है, हमें उसका कोई मतलब नहीं है क्योंकि हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से उसकी कोई भी रिलेवेंस नहीं है। चलिए साइन थीटा जो है सर ये क्या होता है, अब सर बेटा ये होता क्या रेशियो, तो रेशियो ही होगा। अब किन किन का रेशियो होगा ये भी आपको बता दूं मैं। आपको पहले एक ट्रायंगल दे दें हम ताकि आप समझ सकें, ठीक है। ये हो गई आपकी नाइन्टी डिग्री। अरे चलो कोई बात नहीं, थोड़ा सा ये नाइन्टी डिग्री लग नहीं रहा है, इसको लगवा देते हैं नाइन्टी डिग्री। चलिए ये हो गया आपका बेसिकली नाइन्टी डिग्री, ओके। ये हो गई आपकी नंबरिंग ए बी और सी। अब अगर मैंने ये थीटा लिया है, अगर मैंने ये थीटा लिया है तो ये साइड कितनी होगी, बेस होगी या परपेंडिकुलर होगी? अभी बताया था कि जब ये नाइन्टी डिग्री होता है और ये थीटा एक ही लाइन पर होते हैं तो ये कहलाता है बेस। और इसके सामने, थीटा के सामने, थीटा के सामने, बार बार बोलो, थीटा के सामने कौन सी साइड, परपेंडिकुलर। नाइन्टी के सामने, नाइन्टी के सामने, बार बार बोलो, नाइन्टी के सामने हाइपोटेन्यूज, ठीक है। ये चीजें आपको समझ में आ गई। अब इसको समझ लिया तो साइन कॉस टेन सारी चीजें समझ ली। आओ फिर इधर देखो जरा, साइन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर। चलिए भाई शुभारंभ हो गया काम का। साइन थीटा होता है बेटा परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज का रेशियो। इधर देखिए ये क्या है, परपेंडिकुलर, और ये क्या है, हाइपोटेन्यूज। इन दोनों का रेशियो क्या कहलाता है, साइन। स्टार्टिंग में बेटा मैं आपको बता दूं इसकी कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं है, पता नहीं क्या क्या ट्रिकें बताते रहते हैं यूट्यूबर्स, बट मेरा ये एक्सपीरियंस है, जिस दिन आपने कॉन्सेप्चुअली किसी चीज़ को समझा तब आपको कोई ट्रिक की कुछ भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। इसलिए मेरी तरफ से तो आपको इसकी कोई ट्रिक व्रिक पता नहीं कौन, मुझे तो याद भी नहीं है बेटा, मुझे सिर्फ सीधे सीधे याद करवाना है और आप बार बार दिन में सुबह पांच बार बोल लीजिएगा, क्योंकि आप अभी फ्रेशर हैं, trigonometry के लिए आप फ्रेशर हैं, आपको भी ज़्यादा इसकी नॉलेज नहीं है। हम लोग को तो सोते हुए भी ये बता देंगे, लेकिन आप अभी क्या फर्स्ट बार इसको पढ़ रहे हैं तो आपको करना पड़ेगा, इतना तो करना पड़ेगा, रोज इसको खाली टाइम में बोलना पड़ेगा, तभी trigonometry पर कमांड आएगी, और trigonometry पे कमांड आएगी तो आपके रिजल्ट में भी अच्छा स्कोर होगा, ठीक है, क्योंकि उसकी अच्छी खासी वेटेज है और क्वेश्चंस में होता कुछ भी नहीं है, लेकिन ना समझने की वजह से वही क्वेश्चन आपको बहुत हार्ड लगता है। चलिए साइन थीटा हो गया sir perpendicular upon hypotenuse, perpendicular upon hypotenuse, perpendicular upon hypotenuse, ठीक है। अब समझेंगे हम कॉस। और मैं आपको ये भी बता दूं कि सर साइन की, सर साइन पहले क्यों लिया, कॉस क्यों पहले नहीं लिया, टेन पहले क्यों नहीं लिया? बेटा सबसे पहले सबसे पहले ही डिस्कवरी किसकी हुई थी, साइन की, ठीक है। हमारे आर्यभट्ट साहब ने पाँच सौ एडी में, आर्यभट्ट साहब ने पाँच सौ एडी में ही साइन थीटा की डिस्कवरी की थी, ठीक है। आपको ये सोच के हैरानी होगी कि हम लोग भी बहुत आगे हैं, ठीक है। काफ़ी आपको लोग देखते होंगे जो देश को नकारते रहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। आर्यभट्ट साहब को हमारा नमन है, उन्होंने सबसे पहले साइन थीटा को खोजा और बनाया, उसके बाद ही इसकी शुरुआत थी कॉस की और टेन की। तो क्या करेंगे, एक बार उनका नाम लेंगे, उनको सलाम करेंगे। Sine theta equal to perpendicular upon hypotenuse. Cos theta की बात करें तो कॉस थीटा होता है बेटा बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, ठीक है। छह होते हैं बेटा टोटल trigonometric रेशियो। आपको तीन याद कराऊंगा सर, तीन आधा पढ़ाओगे बेटा, आधा नहीं पढ़ाएंगे, तीन याद करोगे, तीन बाकी खुद ही याद हो जाएंगे। आ जाओ फिर। कॉस थीटा बेटा क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। टेन होता है perpendicular upon base, perpendicular upon base, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। Sine theta perpendicular upon hypotenuse, cos theta base upon hypotenuse और tan theta perpendicular upon base, ठीक है। इस बात को आप दिमाग में बैठा लीजिए ताकि हम इसके आगे चल सकें। चलिए ये बात समझ में आ गई आपको। अगले पेज पर चलते हैं और आपको आगे के तीन समझाते हैं और आप देखेंगे कि सर ये तो आसान था काफी, हम लोग बेकार में इसकी ट्रिक्स बनाते थे और रटते थे, चार दिन बाद फिर भूल जाते थे, फिर ट्रिक को देखते थे कि हाँ ये ट्रिक थी, कुछ नहीं। आओ बेटा जरा, cosec theta, sec theta, cot theta, okay. इनके रिलेशन बनाने से पहले मैं आपको अगर ये बता दूं कि इनका हमारे बाकी तीन trigonometric रेशियो से रिलेशन होता है तो आसान नहीं हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा। तो चलिए आइए फिर देखते हैं। कॉसेक थीटा जो होता है ये साइन थीटा का रेसिप्रोकल होता है। कोई बड़ी कठिन चीज नहीं है समझना, बोलिए मेरे साथ, कॉसेक थीटा क्या होता है? साइन थीटा का रेसिप्रोकल। सर रेसिप्रोकल बेटा उल्टा, बेटा टू का रेसिप्रोकल क्या होगा? Sir one upon two. Five का रेसिप्रोकल क्या होगा? Sir one upon five. तो बेटा साइन का रेसिप्रोकल वन अपॉन साइन, ठीक है। अब सर ये बात अगर आपने लिख दी तो सर बाकी तो बहुत ही आसान हो गया फिर, क्योंकि हमने सर साइन तो पढ़ लिया है। साइन थीटा होता है sir perpendicular hypotenuse, perpendicular upon hypotenuse, तो सर कॉसेक इसका उल्टा है, तो बेटा क्या हो जाएगा? हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर। कोई दिक्कत? चुटकियों में हो जाएगा बेटा, हाइपोटेन्यूज अपॉन परपेंडिकुलर, ठीक है। सेक थीटा, सेक थीटा बेटा क्या होता है? ये सेक थीटा कॉस का उल्टा होता है, ठीक है, कॉस थीटा का। अब कॉस थीटा आपको बताया था क्या होता है बेटा, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, ठीक है। तो सेक थीटा क्या हो जाएगा, इसकी तरह करो बेटा, हाइपोटेन्यूज अपॉन बेस, ठीक है, हाइपोटेन्यूज अपॉन बेस। अब बचा हमारा कॉट, अभी बताया परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है बेटा टेन, और ये होता है टेन का रेसिप्रोकल, तो ये हो जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस का रेसिप्रोकल क्या होगा, बेस अपॉन परपेंडिकुलर।
ठीक है, इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी कि सर हमने आपको पढ़ाया sir sine theta, cos theta, tan theta, इन तीनों को आपको याद करवाया। साइन थीटा एक बार फिर से मेरे साथ बोलेंगे, साइन थीटा, अच्छा इसके साथ समझ के बोलते हैं, ठीक है। Sine theta perpendicular upon hypotenuse, ठीक है, cos theta base upon hypotenuse और tan theta perpendicular upon base. अगर आप इनकी नेमिंग करना चाहो तो नेमिंग भी कर सकते हो। साइन थीटा अगर बेसिकली पी है तो पी है क्या, अगर इसको आप ज्योमेट्री की तरह लिखो, पी जो है वो आपका ए बी है अपॉन, अगर एच की बात करें तो बेटा क्या है, ए सी है, ठीक है। कॉस की बात करें, बेस बेस कितना है बेटा, बी सी है, और हाइपोटेन्यूज कितना है, ए सी है, ओके। और टेन थीटा क्या है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, परपेंडिकुलर बेटा कितना है, ए बी, और बेस कितना है, बी सी। अब कॉसेक, सेक और कॉट, उनके लिखने की जरूरत थोड़ी है कि ये भी लिखोगे, अब सीधे इनका रेसिप्रोकल बेटा कॉसेक क्या हो जाएगा, मेरे साथ बोलो, कॉसेक थीटा क्या हो जाएगा बेटा, ए बी अपॉन ए सी का reciprocal A C upon A B. Sec theta क्या हो जाएगा, ए सी अपॉन बी सी, और टेन थीटा क्या हो जाएगा बेटा, B C upon A B. चलो इतना आपको समझ में आया तो अब हम आगे चलते हैं और अगले स्लाइड पर देखते हैं कि क्या है। चलिए तो आपको इतना समझ में आ गया, अब इसके आगे चलते हैं, थोड़ा सा आपको और स्लाइड की फॉर्म में दिखाने की कोशिश करते हैं। आपको मेरी राइटिंग थोड़ी टफ लग रही हो अगर, चलिए इधर आ जाइए। इसमें मैंने बेसिकली परपेंडिकुलर और बेस नहीं ली है क्योंकि कुछ बुक्स में आपको इस तरीके से देखने को मिलेगा, तो हमें हर तरीके से समझ में आना चाहिए कि क्वेश्चन अगर हमारे सामने आएगा तो हम सिर्फ एक चीज़ को समझ के नहीं आ जाएंगे वहाँ पे, हमें हर एंगल से सोचना आना चाहिए कि इसके सामने वाली साइड को हम कहीं कहीं बुक्स में कह देते हैं अपोजिट, इसकी इस साइड को बेटा एडजेसेंट होती है इसकी, तो ये एडजेसेंट, और नाइन्टी के सामने तो बेसिकली वहाँ भी था और यहाँ भी है, नाइन्टी के सामने हाइपोटेन्यूज रहेगी। तो अगर साइन थीटा, अब आपको लिखूंगा नहीं मैं, आपको रिवाइज कराऊंगा सीधे। साइन थीटा मैंने क्या बताया, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो सर यहाँ पे परपेंडिकुलर तो लिया नहीं है, तो क्या लिखा जाएगा, अपोजिट। क्या लिखा जाएगा, अपोजिट, ठीक है, opposite upon hypotenuse. Sir cos की बात करें तो सर क्या हो जाएगा, एडजेसेंट और हाइपोटेन्यूज। टेन थीटा अपोजिट और एडजेसेंट। और बेटा आपको ये बता दिया बेटा, ये कॉसेक लिखा है, इसमें शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया गया है। कॉसेक थीटा बेटा हमें फाइंड करने की कोई ज़रूरत नहीं होती, हम इसको ही उल्टा कर देते हैं, इसको ही रेसिप्रोकल कर देते हैं, इसको और इसको भी और इसको भी, हमें बाकी के तीन trigonometric ratios आ जाते हैं। तो चलिए इतना हम आज रखते हैं। मैं आपको थोड़ा सा रिवीजन कराता हूँ कि मैंने स्टार्टिंग में आपको पढ़ाया क्या है पूरा वीडियो, उसके बाद हम थोड़ी बात कर लेते हैं अपने बारे में आज आपसे, हमारा पहला क्लास है आज आपके साथ। चलिए तो ये मैंने आपको बेसिकली पढ़ाया कि क्लास टेंथ में trigonometry जो है थोड़ा सा टफ लगती है, इसलिए हमने इसको शुरू किया, ठीक है। उसके बाद मैंने आपको बताया कि भाई trigonometry में आपको कुछ चाहिए कि भाई तो हटा देते हैं, एक मिनट रुकेंगे ज़रा आप। देखिए, तो मैंने आपको ये पढ़ाया कि एक ट्रायंगल लेंगे जिसको राइट एंगल होना चाहिए वरना trigonometry नहीं लगेगी। उसके बाद मैंने आपको पढ़ाया कि तीन ट्रायंगल्स होते हैं मेजरमेंट के हिसाब से, स्केलन, आइसोसेलेस, इक्विलेटरल। उसके बाद मैंने आपको बताया कि सर एंगल के हिसाब से भी तीन ट्रायंगल बनते हैं, एक एक्यूट, एक ऑब्ट्यूस और एक नाइन्टी डिग्री। अगर आपके सारे एंगल्स नाइन्टी से कम हैं एक ट्रायंगल के तो वो एक्यूट ट्रायंगल है। अगर एक भी एक भी एंगल नाइन्टी डिग्री है तो वो राइट एंगल ट्रायंगल है, और अगर नाइन्टी से ज़्यादा है कोई एंगल तो वो ट्रायंगल आपको ऑब्ट्यूस ट्रायंगल कराएगा। ये आपकी ट्रायंगल की नॉलेज थी। उसके बाद मैंने trigonometry में बताया कि trigonometry में सिर्फ हमारा एक स्पेशल केस लगता है जो हमने ये आपको बताया था, ये वाला, ठीक है, आपको हमने बताया था ये वाला, ठीक है। चलिए चलिए भैया परेशान कर रहे हैं हमें, कोई बात। हमने आपको बताया था एक ये वाला, ठीक है, ये वाला कि theta equal to ninety degree, अगर एक एंगल भी आपका नाइन्टी डिग्री है तो वो राइट एंगल ट्रायंगल है। उसके बाद मैंने आपको बताया कि इसका यूज क्या है, एप्लीकेशन कहाँ कहाँ लग जाती है, ठीक है, trigonometry की। तो मैंने आपको बताया कि कुतुब मीनार की अगर आपको हाइट निकालनी, अभी सिखाया नहीं है हाइट निकालना, सिर्फ कॉन्सेप्ट दिया है कि इसका trigonometry का यूज यहाँ पर लगता है और बड़ी आसानी से छोटी छोटी कैलकुलेशन करके भी आप कुतुब मीनार की भी हाइट निकाल सकते हैं। बेसिकली मेरा आपका कॉन्सेप्ट ये था समझाने का कि आप बड़े से बड़ी हाइट निकाल सकते हैं, ये चीज़ मैं समझाना चाहता था। ये नहीं समझाना है कि भाई इसकी हाइट निकालनी ही है हमें, अभी क्वेश्चन जब आएगा तो इसकी हाइट क्या किसी की भी हाइट निकालेंगे, लेकिन अभी आप बस ये समझिए कि इसकी हाइट निकालने में trigonometry का यूज होता है। उसके बाद मैंने आपको समझाया स्केलिन ट्रायंगल होता है, तीनों साइड बराबर नहीं होती, इसका हमें यूज नहीं करना है, हमें इसका यूज करना है। फिर मैंने आपको ये समझाया कि हमारा अगर दिमाग में ये बैठा हुआ है कि सर यही बेस होता है और कोई बेस नहीं हो सकता, उसको भी मैंने आपको डाउट क्लियर करवाया कि अगर आपका ट्रायंगल रोटेट भी कर जाता है किसी तरह तो आप ये देखेंगे कि आपका एंगल कहाँ पर है और नाइन्टी डिग्री कहाँ पर है। उन दोनों को जो ज्वाइन कर रही होगी जो साइड, उन दोनों को जो साइड ज्वाइन कर रही होगी वो आपका बेस कहलाएगा, भले ही वो ट्रायंगल आपका ऐसा हो जाए। अगर ये थीटा है, अगर ये थीटा है तो बेटा ये बेस होगा, ध्यान रखना। मैंने क्या बोला कि नाइन्टी डिग्री और थीटा, नाइन्टी डिग्री और थीटा, ये दोनों अगर है तो ये क्या होगा बेस, और नाइन्टी इसके अपोजिट, थीटा के अपोजिट, थीटा के अपोजिट कौन सी साइड है, परपेंडिकुलर, तो ये क्या होगा परपेंडिकुलर और ये हाइपोटेन्यूज। वैसे यहाँ पर अगर मैं आपका थीटा ले लूँ, कहाँ लूँ बेटा, यहाँ ले लेता हूँ, चलो अगर मैंने थीटा यहाँ ले लिया तो ये बेटा ये थीटा है और ये नाइन्टी डिग्री है, तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा बेस। अब कहेंगे सर ये तो बिल्कुल सीधा है और सीधा तो सर परपेंडिकुलर होता था, तो बेटा यही तो समझाया है कि हमें दिमाग में ये चीज़ नहीं बैठा लेनी है कि नीचे वाला बेस और नाइन्टी डिग्री वाला परपेंडिकुलर। आपके जो थीटा है वो कहाँ वाला है उस पर डिपेंड करता है कि कौन बेस होगा कौन परपेंडिकुलर। आधे बच्चों को तो यही चीज़ समझ में नहीं आती और वो हर बार नीचे की साइड को बेस ले लेके सारे क्वेश्चंस करते हैं। एक दो बार ठीक आंसर आता है तो कहते हैं हाँ वही सही कॉन्सेप्ट है, बेटा आगे चल के दिक्कत हो जाएगी। तो ये होगा बेस और थीटा के सामने होगा परपेंडिकुलर और ये हाइपोटेन्यूज, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई।
इसके बाद मैंने आपको कुछ trigonometric ratios बताए, साइन बताया, सबसे पहले बनाया गया आर्यभट्ट जी के द्वारा, साइन के बाद कॉस आया, कॉस के बाद टेन आया, उसके बाद हमारा ये तीन जो थे उसके रेसिप्रोकल्स थे, ताकि हम बाकी तीन से बच सके याद करने से। ट्रिक वगैरह मेरे पास नहीं मिलेंगी इस तरीके की, मुझे माफ़ करिए, ट्रिक वगैरह मैं नहीं समझता कि जब इस किसी बच्चे को कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है तो उसको कोई ट्रिक की ज़रूरत होती है, ठीक है। और ट्रिक बेटा होता क्या है, ट्रिक कॉन्सेप्ट से ही तो निकलता है, तो कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश करो। यहाँ कॉन्सेप्ट समझाने को खड़े हैं, ट्रिक बताने को नहीं खड़े आपको कि लाल बटे कक्का और पता नहीं हर हर पता नहीं जो भी बोले कुछ तो बोले, तो बेटा ये हो गया, ठीक है। उसके बाद देखिए ये मैंने आपको उसकी तरफ समझाने की कोशिश की कि भाई थोड़ा डायग्राम के थ्रू, और इसमें है कुछ नया नहीं, बेसिकली वही चीज़ है। तो ठीक है, इतना समझ में आया आपको। चलिए, तो आपको इतना आज मेरी क्लास में समझ में आया। आप मुझे ज़रूर अपना रिस्पॉन्स दीजिए कि बेटा आपको कैसा समझ में आया। मुझे तीन साल का ऑफलाइन एक्सपीरियंस है, लेकिन मेरा ऑफ ऑनलाइन में पहली बार ही अपना रिप्रेजेंटेशन दिया आपको। आपका सपोर्ट मुझे बहुत ज़रूरत पड़ेगी, और पहली वीडियो थी तो हो सकता है कुछ गलती हो, कुछ गलतियों के लिए मुझे माफ़ करना। और जैसे जैसे हमारी वीडियोस आगे बढ़ेंगी मैं भी इम्प्रूव करूँगा आपके साथ साथ, और आप भी इम्प्रूव करेंगे अपने साथ साथ, ठीक है। अपने सिलेबस के थ्रू आप भी इम्प्रूव करेंगे और मैं अपने टीचिंग स्किल्स में, ऑनलाइन स्किल में और इम्प्रूव करूँगा। हम लोग दोनों एक के दूसरे के साथ काफ़ी ऊपर तक जाएंगे और इतना डीप पढ़ेंगे कि एग्जाम में क्वेश्चन अगर घूम कर भी आएगा तो आप उसको कर ले जाएंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि एक ही वे में किसी क्वेश्चन को समझाया जाएगा और उसी क्वेश्चन को अगर उसी वे में पूछा एग्जामिनर ने तो तो आप कर पाएंगे, वरना नहीं कर पाएंगे। ऐसी कंडीशन ना आए आपके सामने, उसके लिए हम यहाँ पर पूरी कोशिश करेंगे कि आपको सच में trigonometry से प्यार हो जाए। जी हाँ, trigonometry से प्यार हो जाए। एक बार क्वेश्चन आपके हाथ में आए तो बस आप आंखें बंद करके इस तरीके से सॉल्व कर दो। ये चीज जिस कॉन्फिडेंस से जब आप आगे आपके अंदर, तब आप समझिए कि हाँ trigonometry में मैं फुल मार्क्स गेन करूंगा। और एग्जाम में trigonometry में अगर आपका स्कोर अच्छा होता है तो आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है कि ये सेक्शन मुझे बहुत अच्छे से आता है। और इसी का नेगेटिव इम्पैक्ट तब होता है कि सर मुझे trigonometry ही नहीं आती, जो इतना सारा आती है एग्जाम में, और मैं क्या करूंगा एग्जाम में। जो आप करने वाले होते हो वो भी नहीं कर पाते हो। तो क्या करेंगे आप, trigonometry पे कमांड करेंगे। trigonometry के बाद और चैप्टर्स पर हम देंगे। trigonometry मैंने सबसे पहले क्यों ली वो भी मैंने आपको बताया, क्योंकि trigonometry बता दिया भाई कि बहुत दिक्कत होती है। वो दिक्कत सिर्फ अभी है, थोड़े देर आप मेरे साथ रहिए, उसके बाद आप जान जाएंगे कि मैं कैसे पढ़ाता हूँ, मैं भी जान जाऊंगा कि बच्चों का कैसा सपोर्ट है। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि क्या करना है, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। कल मैं आपको इसके आगे पढ़ाने वाला हूँ, यहीं से लेके शुरू करूंगा, फिर पाँच मिनट स्टार्टिंग की रिवीजन कराऊंगा। यही मेरा पढ़ाने का तरीका है, स्टार्टिंग में पाँच मिनट में आपको रिवीजन कराऊंगा, ठीक है। उसके बाद हम आगे की तरफ चलेंगे और आगे के कॉन्सेप्ट समझेंगे। चलिए आज के लिए इतना ही। भारत माता की जय, जय हिंद।